LAWYER और ADVOCATE में क्या फ़र्क होता है? आप में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको ये चीज़ लगती होगी कि LAWYER और ADVOCATE दोनों ही सेम चीज़ होती हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ कंफर्म कर दूँ कि LAWYER अलग चीज़ होता है एंड ADVOCATE अलग चीज़ होता है। अब बात करते हैं कि LAWYER और ADVOCATE में दोनों में क्या फ़र्क होता है। देखो, LAWYER किसे कहते हैं? LAWYER वो इंसान या व्यक्ति होता है जिसके पास लॉ की डिग्री होती है, जिसके पास लॉ यानी कानून की सारी समझ होती है। उसके पास एलएलबी यानी कि बैचलर ऑफ लेजिस्लेटिव लॉ इसकी डिग्री होती है। यानी LAWYER के पास जो कानून से रिलेटेड सारा ज्ञान होता है, उसके पास सब कुछ होता है। कौन सी धारा कहाँ लगती है, क्या होता है, कौन सा नियम क्या होता है, मतलब उसके पास डिग्री है एलएलबी की एंड उसके पास सारी नॉलेज है कानून की। अब इसके नेक्स्ट लेवल आता है, उसके बाद आता है ADVOCATE, उससे ऊपर होता है LAWYER से। अब ADVOCATE क्या होता है ये सुनो। देखो, जो ADVOCATE होता है उसके पास बीसीआई की डिग्री होती है, यानी कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया, इसकी डिग्री उसके पास होती है। अब LAWYER के पास एक पावर ऐसी होती है जो जो LAWYER के पास नहीं होती है, लेकिन वो पावर ADVOCATE के पास होती है। ADVOCATE के पास बीसीआई की डिग्री होती है, ठीक है, लेकिन ADVOCATE के पास एक पावर ऐसी होती है कि वो आपका पक्ष लेकर कोर्ट में आपके लिए बहस कर सकता है, लेकिन LAWYER यही चीज़ नहीं कर सकता है। मतलब ADVOCATE जो आपका कोर्ट केस में लड़ता है वो असल में LAWYER नहीं ADVOCATE होता है। जो आप देखते हो अपने कोर्ट वगैरह में, जो भी देखते हो कि कोर्ट में जज के सामने जो बहस करता है, असल में वो लोग LAWYER नहीं होते हैं, वो लोग ADVOCATE होते हैं। उनके पास इतना अथॉरिटी होता है, इतना पावर होता है कि वो लोग कोर्ट में जाकर जज के सामने आपका पक्ष लेकर आपके लिए बहस कर सकते हैं। वो लोग होते हैं ADVOCATE. अब I hope आप समझ गए होंगे कि LAWYER और ADVOCATE में क्या फ़र्क होता है। लेकिन इसके अलावा एक और चीज़ है, वो ये चीज़ है कि लोग एक और चीज़ से कंफ्यूज रहते हैं कि बैरिस्टर क्या होता है। देखो, बैरिस्टर किसे बोलते हैं? बैरिस्टर असल में ADVOCATE को ही बोलते हैं। असल में बैरिस्टर उस ADVOCATE को बोलते हैं जो इंग्लैंड जाकर पढ़ाई करता है और इंग्लैंड से पढ़ाई करके ADVOCATE बन जाता है और आपका जो पक्ष लेकर कोर्ट में आपके लिए बहस करता है, वो होता है बैरिस्टर। तो बस यार, इतनी ही सही बात है, इस वीडियो में इतनी जानकारी काफ़ी है। तो I hope आप समझ गए होंगे कि LAWYER और ADVOCATE में क्या फ़र्क होता है और बैरिस्टर किसको बोलते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये काम की जानकारी पसंद है। तो वीडियो को यहीं पर लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को एंड तक देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.